फ्रेंड वेलकम अगेन आज मैं बताने जा रहा हूँ autolevel मशीन से ले, लेवल कैसे लेते हैं। बेसिक चीज़ बताने जा रहा हूँ। एकदम सिंपल सा है आप वीडियो लास्ट तक देखिए। सिंपल फंडा है आपको सीखना है तो वीडियो लास्ट तक देखिए। ये जो एरिया देख रहे हैं इस एरिया में 4000 स्क्वायर फुट एरिया में एक स्टाफ क्वार्टर बनाना है। इसका काम स्टार्ट करना है फ्रेंड। तो कैसे करेंगे? लेवल excavation स्टार्ट करेंगे तो क्वांटिटी कैसे निकालेंगे? आपको एवरेज एनजीएल मालूम होना चाहिए। कहीं देखिए डाउन है, कहीं अप है, तो क्या करना है? सबसे पहले नंबर आपको लेवल लेना होगा पूरे एरिया का, एक एवरेज एनजीएल निकालना होगा, फिर उसके डेप्थ के अनुसार जाना होगा। तो इस autolevel मशीन से आज मैं आप सबको बताने जा रहा हूँ कि एनजीएल कैसे डिसाइड करते हैं। ओके, लास्ट तक देखिए, मैं पूरा कैलकुलेशन बताऊंगा कि एनजीएल कैसे डिसाइड करते हैं।
पहले नंबर आपको बैक साइड रीडिंग लेना होता है। मशीन सेट करने के बाद जो RL आप जानते हैं, देखिए ये टीबीएम है हमारा टेम्प्रोरी बेंचमार्क, मैंने इसको एज्यूम किया हंड्रेड। आप कहीं से शिफ्ट किए हैं RL तो अच्छी बात है, आप इसको नोट कर लीजिए। बीएस के नीचे में बैक साइड ये होता है, इसी के रेफरेंस में आपको क्या करना है, पूरे एरिया का एनजीएल कैलकुलेट करना है, तभी आप excavation का क्वांटिटी निकाल पाएंगे। ओके, ये देखिए कॉर्नर, जहां से आपको excavation स्टार्ट करना है उसके दूरी पे देखिए मैंने कॉर्नर पे भी रख दिया है। इसका रीडिंग ले लीजिए, एक सिस्टमेटिक होना चाहिए। जैसे आपने ग्रिड लाइन पे ले लीजिए, ग्रिड लाइन जितना है उस पे ले लीजिए, या तो डिस्टेंस फिक्स कर लीजिए कि पाँच मीटर पे दो मीटर पे लेना है। जितना आप रीडिंग ले लीजिएगा उतना एक्यूरेसी आएगा। ये देखिए पाँच पाँच मीटर पे इस पे बोला गया है कि पाँच मीटर पे नोट करना है, ये पाँच पाँच मीटर पे रीडिंग देखा जा रहा है। आपको यही करना है, प्रोसेस सेम होता है। और ये किसी भी प्रोजेक्ट का सबसे इनिशियल वर्क यही होता है कि सर्वे करना, इसके बाद ही कुछ वर्क होता है। देखिए अभी अभी देख रहे हैं यहाँ वर्क चल रहा है कि कटिंग हो रहा है, कहीं से मिट्टी आ रहा है और इसको डंप किया जा रहा है। तो अगर हम क्वांटिटी कैसे निकालेंगे, आपको एनजीएल मालूम होना चाहिए। ये देखिए फिलिंग भी हो रहा है साइड में, इसका भी क्वांटिटी कैसे निकालेंगे, कितना हाइट तक फिलिंग की है। तो ये सबसे बेसिक, ये civil engineer का basic knowledge है और बेसिक ये सबको आना चाहिए। वीडियो लास्ट तक देखिए, मैं आपको बताऊंगा कैलकुलेशन कैसे करते हैं। रीडिंग तो आपने देख लिया है, एक सिंपल सा फंडा है कैलकुलेशन करने का। ओके, सिंपल सी फंडा है कैलकुलेशन करने का। वीडियो लास्ट तक देखिए, कितना excavation डेप्थ आएगा इसी से आप निकाल सकते हैं। वन बाई वन करके आपको रीडिंग लीजिए और इसमें टाइम लगता है। आप जितना रीडिंग लेंगे स्टाफ रीडिंग उतना ही टाइम लगता है। देखिए जो लास्ट में जो रीडिंग लेंगे, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जो लास्ट रीडिंग होता है वो आपका एफएस होता है। अभी इस मान लीजिए सर्वे किए, जो भी रीडिंग लिए वो एफएस होगा, बाकी सब इंटरमीडिएट साइड होता है। आपको कैलकुलेशन करते समय मैं बताऊंगा। ओके, वीडियो अब देखिए आपको क्या करना है पूरा, ये देखिए लास्ट रीडिंग।
अभी आपने जो रीडिंग लिया ये इस तरह आप नोट कर लीजिए। ओके, एक सिस्टमेटिक होना चाहिए, जीरो से स्टार्ट किए जीरो पाँच दस पंद्रह, यानी कि पाँच मीटर दस मीटर पंद्रह, या तो आपके ड्राइंग में ग्रिड लाइन है तो grid A B C D one two three ऐसे सिस्टमेटिक नोट कर लीजिए। ये जो टीबीएम है, जो हंड्रेड, जो बीएस पहला रीडिंग आपने जो देखा, ये बीएस होता है हंड्रेड टीबीएम पे जो देखा आपने। ओके, अब देखिए एक सिंपल सा इसका फॉर्मेट होता है। पहला नंबर देखिए B S, I S, F S, H I और RL. RL वही टीबीएम है, ये क्या है, यही वाला टीबीएम है। ओके, तो हंड्रेड आपने RL लिया। H I height of instrument, यानी H I height of instrument. अब देखिए बी एस क्या, जो पहला रीडिंग आपने लिया, जैसे ये बारह सौ पचास, ये बी एस होगा। I S support डेट आपने इतना रीडिंग लिया, लास्ट रीडिंग आपने क्या लिया ये, ओके, तो ये हो जाएगा एफ एस, बाकी इंटरमीडिएट साइड बी एस को छोड़ करके, यानी कि जितना भी आप रीडिंग लेंगे except B S and F S, बाकी जितने भी आएंगे I S में आ जाएंगे इंटरमीडिएट साइड में। तो अब आपको क्या करना है, एच आई यानी कि आपको क्या निकालना है, height of instrument. Height of instrument निकालने का एक फॉर्मूला है सिंपल सा, RL यानी कि बी, RL यानी टीबीएम प्लस में बी एस। RL कितना है आपका हंड्रेड प्लस में वन पॉइंट टू टू जीरो है, ये हो जाएगा one zero one point two two zero, यानी कि एक सौ एक पॉइंट दो सौ बीस, यानी कि टू टू जीरो। ओके, इतना ये RL हो गया। अब क्या करना है कि RL कैलकुलेट, सॉरी ये एच आई हो गया। RL कैलकुलेट करने का एक और फॉर्मूला होता है H I minus I S या एफ एस इंटरमीडिएट साइड, यानी कि इस पॉइंट का पूरा RL निकालना है तो एच आई से ये सब माइनस करते जाइए। ये तब तक माइनस होगा इसी एच आई से जब तक आप मशीन चेंज नहीं करते हैं। अगर मशीन चेंज कर, करेंगे तो फिर से आपको क्या करना होगा, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट कैलकुलेट करना होगा। ओके, समझ गए कि अगर आप मशीन एक जगह से पूरा रीडिंग लिए हैं आप, तो आपको एच आई सेम रहेगा, बाकी सब रीडिंग को कर, माइनस करते जाना एच आई में से, तो पूरे RL निकल जाएंगे। सिंपल आप निकाल लीजिए, एक कैलकुलेशन करके मैं बता देता हूं कि जैसे इस पॉइंट का RL निकालना है तो क्या करना है आपको, एच आई कितना है, एच आई है one zero one point two two zero. Okay, minus आपको कर देना है, माइनस कितना ये वन पॉइंट फोर वन ज़ीरो। तो यहाँ का RL आपका आ गया ninety nine point eight one. इसी तरह आपको पूरा कैलकुलेट करना है। देखिए मैंने कैलकुलेट करके रखा पूरा आपको ये 90 ये। अब एक फिर से एक फॉर्मेट बना लीजिए। आपको क्या करना है, जिस तरह आप ये बनाए हैं उसी तरह आप इसका RL का यानी कि ग्रिड जीरो से स्टार्ट किए हैं तो फाइव टेन और फिफ्टीन, तो इसी का जीरो से इधर भी कर लिया, ग्रिड लाइन दे दीजिए आपके ड्राइंग में जो भी है। ओके, तो अब चलिए ये मैंने पूरा पॉइंट का RL, इसी पॉइंट का RL मालूम कर लेना है। अब आपको क्या करना है, पूरे RL को जोड़ देना है, यानी टोटल यानी समेशन करना है पूरा। तो टोटल करेंगे आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको आएगा इतना। नंबर से डिवाइड करिए कितना आपने रीडिंग उठाया, तो ये सिक्सटीन है, सिक्सटीन से डिवाइड करिए तो ये आपका आ गया। तो एवरेज एनजीएल जो आपने सर्वे किया है उसका एवरेज एनजीएल ये आ गया 99.822, ये आपका RL आ गया। ठीक है, एवरेज एनजीएल यही। इससे आप क्या करना है, आपको ड्राइंग में जाएंगे तो ड्राइंग में दिया रहता है ये एक एनजीएल से, अगर आपको एनजीएल जो ये एनजीएल है, एनजीएल से दो मीटर डाउन जाना है तो आप इसी एनजीएल को लीजिएगा, एवरेज एनजीएल को लीजिएगा और कैलकुलेशन कीजिएगा। ओके, अगर आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।